हेलो दोस्तों, पिछले कुछ दिनों में कुछ कंपनियों ने dividend डिक्लेयर किया हुआ है, उसके बारे में हम वीडियो में बात करेंगे, डेट्स को डिस्कस करेंगे और डिटेल्स को हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो जो सबसे पहला नाम वीडियो में है वो है रेल विकास निगम लिमिटेड, RVNL करके नाम है दोस्तों कंपनी का, और उन्होंने आज 24 तारीख को ही वन रुपीज सेवेंटी सेवन पैसा, एक रुपया सतहत्तर पैसे का उन्होंने dividend को डिक्लेयर किया हुआ है। इस dividend की रिकॉर्ड डेट अप्रैल 6 को होने वाली है। अभी आप शेयर प्राइस देखेंगे तो सिक्सटी फोर रुपीज सिक्सटी पैसे का अभी आपको शेयर प्राइस देखने को मिलेगा। तो हम लोग देख लेते हैं अभी के शेयर प्राइस के हिसाब से कैसी यहां पर dividend यील्ड यहां हो रही है। कैलकुलेट आपके सामने ही मैं कर रहा हूं। ये लगभग लगभग 2.7%, 3% से थोड़ा कम उसकी dividend यील्ड हो रही है रेल विकास निगम में। और ये जो dividend है इसका पेमेंट हो जाएगा 22 अप्रैल या उससे पहले ये पेमेंट भी हो जाएगा। दोस्तों हम दो कदम और ज्यादा एनालिसिस करते हैं, तो मैंने यहां RVNL के पिछले कुछ सालों के यहां पर डेटा को भी एनालाइज किया हुआ है और ये जानने की कोशिश की है कि अभी का जो dividend है ये एक्चुअली में अच्छा है, ज्यादा है, कम है, वो मैं समझने की कोशिश कर रहा हूं। तो आप यहां पर देखिए, जनरली RVNL की तरफ से दो बार dividend आता है, ठीक है। एक बार यही मार्च अप्रैल के समय में, ठीक है, यहां पर आप देख सकते हैं 2021 में वन रुपीज फोर्टीन पैसा का, और फिर पिछले साल मार्च 2022 में वन रुपीज फिफ्टी एट पैसा का dividend आया था। तो अभी कितना dividend आया, वन रुपीज सेवेंटी थ्री पैसा का यहां पर dividend आया। अभी शेयर प्राइस ट्वेंटी फोर नहीं सिक्सटी फोर रुपीज के आसपास में है, ठीक है। और एक फाइनल dividend का भी एक्सपेक्टेशन रह सकता है। अगर आप देखें जैसे नवंबर 2021 में, फिर पिछले साल सितंबर 2022 में भी dividend आया था, तो फिर क्या होगा, अगर फाइनल dividend आता है तो फाइनल dividend अगर आता है तो क्या होगा कि dividend यील्ड जो है तब बढ़ सकती है, ठीक है। बट फिलहाल वन रुपीज सेवेंटी सेवन पैसा है। आईपीओ का प्राइस मैंने यहां नीचे लिखा हुआ है, 19 रुपया का आईपीओ का प्राइस है दोस्तों। अगर 19 रुपया का आईपीओ का प्राइस है और आज का ही dividend अगर हम देख लें तो देखिए dividend यील्ड 9.3% की यहां पर हो जा रही है। मतलब आईपीओ के जो इन्वेस्टर्स होंगे, अ, मेरा अंदाजा है बहुत ज्यादा इन्वेस्टर्स नहीं होंगे, लेकिन एक बहुत अच्छी यील्ड हो रही है। और हम देख रहे हैं कि साल दर साल dividend भी बढ़ रहा है। जैसे पिछले साल 1.58% dividend था, 1.58 रुपीस था dividend, इस बार 12% dividend बढ़ा है और वन रुपीस सेवेंटी सेवन पैसे का dividend हुआ है। तो पहला नाम रेल विकास निगम लिमिटेड। दूसरा नाम है दोस्तों इंद्रप्रस्थ गैस। देखिए इंद्रप्रस्थ गैस के dividend ने मुझे सरप्राइज किया है, बिल्कुल ये मैं आपसे, अ, बिल्कुल यहां बात करना चाहूंगा। ये देखिए, ये है पिछले कुछ सालों का इंद्रप्रस्थ गैस का dividend. साल में एक बार आता है, फाइनल dividend आता है एजीएम के समय में, जो है एक्स डेट है, रिकॉर्ड डेट है, वो आती है। जैसे आप देखिए सितंबर 2017, 2018, 2019, 2020 सब सितंबर है, 2021, 2022 सितंबर को ही dividend आता है।
इस साल कुछ अलग हो रहा है। फरवरी महीने में ऑलरेडी तीन रुपए का dividend आ चुका है, जो कि खुद एक अनएक्सपेक्टेड था, और अभी मार्च जो फाइनेंशियल ईयर खत्म हो ही रहा है और अभी फिर से नया dividend उन्होंने डिक्लेयर किया है। कितने रुपए का? दस रुपए का dividend डिक्लेयर किया हुआ है, जो कि पूरा अनएक्सपेक्टेड है। फरवरी का भी अनएक्सपेक्टेड था, जो कि तीन रुपए का था, वो अनएक्सपेक्टेड, और अभी भी दस रुपए का आया है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा अगले कुछ सालों में, एटलीस्ट दो तीन सालों में देखना कि ये जो ट्रेंड है वो बरकरार रहता है या खाली ये सिर्फ इसी साल में ही जो है हमको दो बार तीन का जो dividend है हमको देखने को मिल रहा है। और फिर हमको ये भी देखना होगा कि जैसे सितंबर में हर साल dividend आ रहा था, क्या इस साल क्या फिर बाद में जब एजीएम के समय में dividend आएगा कि नहीं, वो हमको कब पता चलेगा? जब फाइनल रिजल्ट्स आएंगे। फाइनल रिजल्ट्स एक्सपेक्टेड है कि मई के महीने में आ जाएंगे। तो देखते हैं, मैं यहां पर कैलकुलेशन कर लूं। अगर मैं तेरह रुपया का जो dividend है, दस रुपया आज का और तीन रुपया जो आया हुआ है, फोर हंड्रेड थर्टी वन रुपीज के साथ, अगर फोर थर्टी वन का जो शेयर प्राइस है उसके साथ करूं तो थ्री परसेंट के आसपास की ये dividend यील्ड बन रही है। ठीक है, देखते हैं अब यहां पर क्या नई चीजें होती है। दस रुपए का dividend है, रिकॉर्ड डेट है मार्च थर्टी वन, फिर शेयर प्राइस है फोर हंड्रेड थर्टी वन के आसपास में दोस्तों, और पेमेंट जो है अप्रैल बाईस या उससे पहले हो जाएगा दोस्तों। अब तीसरा नाम क्या है? angel one का। दोस्तों angel one ने नाइन रुपीज सिक्सटी पैसे का dividend डिक्लेयर किया हुआ है, और angel one भी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग dividend प्लेयर बन रहा है। इस फाइनेंशियल ईयर में तीन dividend ऑलरेडी आ चुके हैं। ठीक है, ये अभी का dividend तो चौथा, फोर्थ इंटरिम dividend है। अगर एटलीस्ट अगले साल भी ये कंटिन्यू करता है, क्योंकि देखिए angel one का जो आईपीओ आया था ये पेंडेमिक के समय ही आया था, इतना मेरा ध्यान आता है दो हज़ार बीस के समय में आया था। ठीक है, तो हम लोग के पास डेटा एक्चुअली में दो साल के ही है। ठीक है, तो नौ रुपए साठ पैसे का अभी का dividend आया हुआ है। इसकी रिकॉर्ड डेट देखेंगे मार्च थर्टी वन की है, और पेमेंट अप्रैल बीस या उससे पहले हो जाएगा। अब देखते हैं, मैं आपको कैलकुलेट भी आपके सामने यहां पर कर दूं। इससे पहले तीन dividend आए हुए हैं। ठीक है, अब देखिए तीन जो dividend आए हुए हैं ये है जैसे जुलाई में सेवन रुपीज सिक्सटी फाइव, फिर नाइन रुपीज और फिर नाइन रुपीज सिक्सटी पैसा। ये मैं फाइनेंशियल ईयर के हिसाब से कैलकुलेट कर रहा हूं, ठीक है ना दोस्तों, तो वो आपको ध्यान में रखना है। तो twenty six rupees twenty five पैसा का dividend, और मैं उसको जोड़ लेता हूं अभी का जो dividend है उसके साथ, तो कितना dividend हो रहा है, थोड़ा यहां पर, थोड़ा यहां पर बड़ा कर लेते हैं, thirty five rupees eighty five पैसा का dividend हो रहा है। शेयर प्राइस अभी कितना है, ग्यारह सौ बत्तीस रुपए, जब ये मैं वीडियो बना रहा हूं। ठीक है, तो angel one हर दो तीन महीने में dividend दे रही है, और वो जो dividend है उसकी यील्ड three point one seven percent की dividend यील्ड हो रही है। अब इंटरेस्टिंग चीज क्या है, क्योंकि डाटा हम लोग के पास बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन पिछले फाइनेंशियल ईयर में उन्होंने अप्रैल में सात रुपए का dividend दिया था, फिर मई के महीने में भी दिया था। आप देखिए मई दो हज़ार बाईस में भी उन्होंने dividend दिया था, तो क्या इस बार रिपीट होगा मई दो हज़ार बाईस में? बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा। और अगर मई में भी dividend आता है तो दो कंसेक्यूटिव साल जब किसी कंपनी ने एक नहीं, दो नहीं, पाँच बार dividend दिया हुआ है। तो ये एंजल वन एक इंटरेस्टिंग नाम है। dividend यील्ड बहुत ज्यादा नहीं होगी शेयर प्राइस के हिसाब से, बट अगेन आईपीओ का प्राइस कुछ 305 306 के आसपास में था। उन इन्वेस्टर्स के लिए सोचिए, उनके लिए तो 10% से ऊपर के dividend यील्ड हो गई है। तीन नाम हो चुके हैं और नाम आने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले आपके लिए एक इंपॉर्टेंट सूचना है, stock selection mastery course live है। यहाँ पर अगर आप स्टॉक मार्केट में बिगिनर हैं तो आपको डायरेक्शन मिल सकता है। 2020-21 की बुल रन मार्केट थी, लेकिन बहुत गलत फैसले भी इन्वेस्टर्स ने लिए हुए। ये कोर्स आपको एक डायरेक्शन दे सकता है। यहाँ मैंने बहुत सारी लाइव एनालिसिस की है, रिकॉर्डेड वीडियोज हैं, साथ में मैं यहाँ लाइव क्लासेस लेता हूँ, बोनस मटेरियल्स भी यहाँ अपलोड करता रहता हूँ। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस कोर्स की लिंक को भी दिया हुआ है। इस कोर्स को भारी डिस्काउंट सिर्फ 495 रुपीज में आप एक्सप्लोर भी कर सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स ने एक्सप्लोर किया है और बहुत अच्छे टेस्टिमोनियल्स भी इस कोर्स को मिले हुए हैं। चौथा नाम है दोस्तों हिंदुस्तान जिंक। फोर्थ, चौथा इंटरिम dividend उन्होंने डिक्लेयर किया हुआ है और हिंदुस्तान जिंक ने dividend डिक्लेयर किया तो फिर वेदांता ने भी dividend डिक्लेयर किया, वो मैं थोड़ी देर में आपको बताता हूं थोड़ी देर के बाद। तो उन्होंने छब्बीस रुपए का dividend डिक्लेयर किया हुआ है एस जेड एल ने, और जो रिकॉर्ड डेट है 29 मार्च को होने वाली। अब देखिए मैं बहुत रिकॉर्ड डेट के बारे में बता रहा हूं। रिकॉर्ड डेट से पहले अगर आपके पास शेयर है किसी भी कंपनी का, ठीक है, तो आप dividend के लिए एलिजिबल होंगे। अगर आप रिकॉर्ड डेट के दिन खरीदते हैं तो dividend एलिजिबिलिटी नहीं रहेगी, वो आपको ध्यान में रखना है। बट ये भी ध्यान में रखिएगा कि रिकॉर्ड डेट के दिन शेयर प्राइस भी उतना गिर जाएगा, वो भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो ये समझ लीजिए 323 का ही प्राइस रहा और रिकॉर्ड डेट के दिन ये छब्बीस रुपया गिर जाएगा। अब ये मैं रिकॉर्ड डेट क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि आजकल एक्स dividend डेट और रिकॉर्ड डेट है वो एक ही दिन हो गई है, वो भी ध्यान में रखना है। अप्रैल 20 या उससे पहले पेमेंट हो जाएगा। ऑलरेडी इस फाइनेंशियल ईयर में फोर्टी नाइन रुपीज फिफ्टी का dividend आया हुआ है। अगर आप दोनों dividend को अगर आप जोड़ लेंगे सेवेंटी फाइव रुपीज फिफ्टी पैसे का dividend यहां पर हो रहा है। दोस्तों हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट डेट्स, डिटेल्स और कॉन्सेप्ट्स के बारे में बात कर रहे हैं। पांचवा नाम क्या है? ओ, ये कुछ शॉकिंग आ गया। यहां मैं कुछ सीरियस बातें कर रहा हूं और यहां पर पावर फाइनेंस की तरफ से ये क्या इमोजी आ गया है, थोड़ा समझना पड़ेगा दोस्तों। यहां पर थोड़ा सा अनफॉर्चुनेट हुआ है, यहां पर पावर फाइनेंस की तरफ से 23 तारीख को dividend आने वाला था, लेकिन ये है पावर फाइनेंस की तरफ से dividend, मतलब बोर्ड ने dividend को डेफर किया है। अब ये बहुत ही अनएक्सपेक्टेड है, जनरली होता नहीं है, बहुत ही रेयरली होता है। ऐसा नहीं है कि पास्ट में नहीं हुआ है, पास्ट में हुआ है, लेकिन वो एक दो बार हुआ है, बहुत ज्यादा हुआ नहीं है, सौ में कुछ एक या दो बार ऐसा आप मान सकते हैं, ठीक है। बट जनरली कोई भी बोर्ड मीटिंग अगर बैठ रही है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बैठ रहे हैं, तो जनरली वो dividend डिक्लेयर करते हैं। बट पावर फाइनेंस में dividend डिक्लेयर नहीं हुआ है। बट उन्होंने क्या कहा है, वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, डेफर किया है, मतलब dividend शायद बाद में आने का एक्सपेक्टेशन रह सकता है, ठीक है। अब पावर फाइनेंस का यही फाइनेंशियल ईयर में तीन dividend ऑलरेडी आ चुके हैं, सितंबर, नवंबर, फरवरी, और इन तीनों dividend को अगर आप जोड़ ले तो आठ रुपया पचहत्तर पैसे का dividend यहां पर ऑलरेडी जो इन्वेस्टर्स हैं, एलिजिबल इन्वेस्टर्स हैं, उनको मिल चुका होगा। अभी के dividend से कुछ यहाँ पर प्लस हो जाता, लेकिन अब प्लस तो नहीं हो गया, अब ये डेफर हुआ है। अब देखते हैं कि अगले कुछ दिनों में कुछ न्यूज आती है या नहीं पावर फाइनेंस के dividend को लेकर, या फिर जो फाइनल रिजल्ट आएगा उसके साथ ही dividend आएगा। तो अगला कुछ दिन बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है पीएफसी के लिए। अब छठवां नाम क्या है, SBI cards दोस्तों, दो रुपया पच्चीस पैसे का dividend, उनतीस मार्च रिकॉर्ड डेट होने वाली है, सात सौ बाईस रुपए का अभी शेयर प्राइस है और एक्सपेक्टेड जो पेमेंट है अप्रैल 19 या उससे पहले हो जाएगा। अब देखिए SBI card का जितना मुझे याद आता है, तीन साल पहले यही मार्च 2020 में को, जो कोविड है वो जस्ट आया ही था, कुछ लॉकडाउन वो सब शुरू नहीं हुआ था, बिल्कुल मार्च की शुरुआत में जो, जो पैनिक हुआ था उस समय में आईपीओ आया था और आईपीओ आया तो था लेकिन बहुत एक्सपेक्ट किया जा रहा था, लेकिन नीचे चला गया था, मुझे अभी भी याद आता है। लेकिन आप देखिए dividend के लिए बहुत जानी नहीं जाती है। जैसे आप देखिए इस बार अढ़ाई रुपए का dividend, पिछले साल मार्च में इसी समय में dividend आया था, देखिए वो भी अढ़ाई रुपए का ही dividend था, तो बहुत dividend के लिए बहुत नहीं जानी जाती है SBI cards. अगला नाम है क्रिसिल करके। अब क्रिसिल में अगर आप देखेंगे dividend 23, तेईस रुपए का क्रिसिल की तरफ से dividend यहां पर आ रहा है। मार्च 31 यहां पर जो है रिकॉर्ड डेट है। शेयर प्राइस आप देखेंगे 3052 है, ठीक है। इनका फाइनेंशियल ईयर दिसंबर एंड का होता है, वो आपको ध्यान में रखना है जब आप क्रिसिल की बात कर रहे हैं। और ये पूरे फाइनेंशियल ईयर के सब dividend को अगर आप मिला दें तो टोटल इससे पहले पच्चीस रुपए का dividend आ चुका है। मतलब देखिए नवंबर, अगस्त और मई, मतलब मई, अगस्त, नवंबर ऐसे करके dividend आ चुका है पच्चीस रुपए का dividend. और अभी का dividend अगर तेईस रुपए का अगर आप ऐड कर देते हैं तो फोर्टी एट रुपीज का dividend होता है, ठीक है। तो फोर्टी एट रुपीज का dividend long term investors को कितना यील्ड मिल रहा है? बहुत ज्यादा यील्ड नहीं है, वन पॉइंट सिक्स परसेंट के आसपास में यील्ड है। बट क्रिसिल एक अगला नाम है। तो सात नाम हमने डिस्कस किए। अब हम बात करेंगे कुछ और कंपनियां जो अगले कुछ दिनों में dividend डिक्लेयर करने वाली है दोस्तों। तो पहला नाम है वेदांता, मार्च 28 आप ध्यान में रखिएगा, अप्रैल 6 एक्स डेट है। फिर मुथूट फाइनेंस अप्रैल 6 को जो है डिक्लेरेशन होने वाला है dividend का, और 18 अप्रैल को एक्स dividend डेट है। एचसीएल टेक अप्रैल 20 को डिक्लेरेशन है और एक्स dividend डेट है अप्रैल 28 को। लेकिन मैं बिल्कुल आपको मैं ये चीज बताना चाहूंगा कि ये अप्रैल के बहुत कम नाम है। अप्रैल महीना में बहुत सारी कंपनियों के क्वार्टर फोर के और जो फाइनल रिजल्ट्स हैं अप्रैल के महीने में आने वाले हैं। तो ये जो dividend है ये सिर्फ तीन कंपनियां ही नहीं, मुझे लगता है बहुत सारी कंपनियां अप्रैल के महीने में अपना जो फाइनल dividend है वो डिक्लेयर उस समय में करेंगी। तो चैनल जो है अर्ली फाइनेंशियल AZadi वो सब्सक्राइब करके रखिएगा दोस्तों। सिर्फ dividend इंफॉर्मेशन हम नहीं देते हैं, dividend एनालिसिस भी हम करते हैं, जो पैसिव इनकम है उसके बारे में बात करते हैं, personal finance, stock research हम डिस्कस करते हैं अर्ली फाइनेंशियल AZadi में। धन्यवाद आपके समय के लिए। Thank you दोस्तों।